Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आज के वीडियो में हम लोग बेसिकली लॉजिकल गेट्स देखने वाले हैं, उसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखने वाले हैं, लॉजिकल एक्सप्रेशन देखने वाले हैं, उसके प्रॉपर्टीज देखने वाले हैं। Hello everyone, I am Md Irfan, you are watching Virtual Gyans. Let's begin. Boolean algebra. सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं बेसिक Logic Gates कौन-कौन से होते हैं। Basic logic gates not gate, and gate, or gate, NAND gate, NOR gate और एक्सॉर गेट। अब इन सबको हम लोग लाइन बाय लाइन इलेबोरेट करें। सबसे पहले देखते हैं एंड गेट। एंड गेट कैसा होता है, एंड गेट का काम क्या होता है। एंड गेट बेसिकली दो या दो से ज़्यादा इनपुट को मल्टीप्लाई करके दे देती है। जैसे आप सर्किट सिंबल में देख सकते हैं ए और बी है, वो एज अ मल्टीप्लाई सी मिल रहा है। इसका बुलियन एक्सप्रेशन देख रहे हैं, C is equal to A into B. अब इसका ट्रूथ टेबल हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। जब ए ज़ीरो है और बी ज़ीरो है तो बेसिकली हम लोग मैथ से समझेंगे इसको। जब दोनों ज़ीरो होगा तो जाहिर सी बात है मल्टीप्लाई होता है तो ज़ीरो ही आता है। जब एक भी, अब उसके बाद दूसरा है ज़ीरो और वन, इसमें भी मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो ही आएगा ना। वन एंड ज़ीरो, इसमें भी मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो ही आएगा ना। वन एंड वन, वन और वन को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो एज अ एलेवन लिख सकते हैं, और वन यहाँ पे हम लिख देंगे और जो वन एक बच गया वो कैरी में चला जाता है ना। अब देखते हैं हम लोग और गेट। और गेट बेसिकली प्लस करने का काम करता है। यहाँ पे सर्किट सिंबल में आप देख पा रहे हैं ए बी है, सी मिल रहा है। बुलियन एक्सप्रेशन में देख पा रहे हैं C is equal to A plus B, और यहाँ पे ट्रूथ टेबल में देख पा रहे हैं zero plus zero zero, zero plus one one, one plus zero one, one plus one, वापस से इलेवन होगा जहाँ वन हम लोग लिख देंगे और एक और वन कैरी में चला जाएगा ना। उसके बाद है not gate. Not gate basically जो भी इनपुट मिल रहा है उसको क्या कर देता है, इन्वर्ट कर देता है, चेंज कर देता है। हमारे पास दो ही टाइप के इनपुट होते हैं, वन और ज़ीरो। अगर वन मिलेगा तो ज़ीरो कर देगा, ज़ीरो मिलेगा तो वन कर देगा। आप सर्किट सिंबल में देख पा रहे हैं ए है तो यहाँ पे बी या ए बार लिख सकते हैं। बुलियन एक्सप्रेशन क्या है, B is equal to A bar यहाँ पे लिख चुका है, और ट्रूथ टेबल ज़ीरो है तो वन और वन है तो ज़ीरो। अब एक नया गेट आपको देखने को मिला होगा, सबसे बेसिक गेट है, जो इनपुट मिलेगा वही आउटपुट दे देगा। यहाँ पे जैसे इसके सर्किट सिंबल है, ए है बी है, ज़ीरो मिला ज़ीरो दिया, वन मिला वन मिला, उसके बुलियन एक्सप्रेशन क्या हो जाएंगे, बी is equal to. उसके बाद है नैंड गेट। ये not gate और एंड गेट का कॉम्बिनेशन होता है। यहाँ पे आप सर्किट सिंबल में देख पा रहे हैं ए बी से सी मिल रहा है और यहाँ पे नॉट क्या है, वहां पे आप छोटा सा सर्कल देख पा रहे हैं, वही नॉट का सिंबल है। इसके boolean expression A into B जो मिलेगा उस पर क्या कर देना है, बार कर देना है, वही हमारा सी आउटपुट हो जाएगा।
जैसे ट्रूथ टेबल समझने की हम लोग कोशिश करते हैं। जीरो और जीरो जब मल्टीप्लाई होता है तो जीरो होता है, उसका उल्टा वन, वन मिला। जीरो और वन मल्टीप्लाई होता है तो क्या मिलता है? जीरो, उसका उल्टा वन, तो वन मिल गया। तो वन और जीरो मल्टीप्लाई होता है तो जीरो, उसका उल्टा वन हो गया। देन वन और वन मल्टीप्लाई होता है तो वन, वन का उल्टा जीरो। तो ये थे नैंड गेट। ना अब हम लोग देखते हैं नॉट, जो नॉट गेट और ऑर गेट का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे आप सर्किट सिंबल में देख पा रहे हैं ए और बी है, ये दोनों क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, जो आ रहे हैं फिर उसको नॉट कर दिया जा रहा है। यहाँ पे भी आप छोटा सा सर्कल देख सकते हैं। ना इसके boolean expression A plus B add किया गया, जो आया उसको बार कर दिया गया, वही हमारा आउटपुट हो गया। अब हम लोग ट्रूथ टेबल को समझने की कोशिश करते हैं। ए जीरो बी जीरो, तो दोनों को ऐड करेंगे तो जीरो होगा, तो कैरी वन। सिमिलरली बाकी सब भी वैसे ही हो जाएंगे। ना उसके बाद है एक्सॉर गेट। एक्सॉर गेट का सर्किट सिंबल आप देख पाते होंगे, ए बी है और यहाँ पे सी मेरे को मिल रहा है, थोड़ा सा चेंजेस है और गेट में, ठीक है। और इसका बुलियन एक्सप्रेशन क्या है, ए एक्सॉर बी, इसको क्या पढ़ते हैं, गोल वाले प्लस को एक्सॉर, या फिर इसको हम लोग A B bar plus A bar B भी लिख सकते हैं। ना इसके ट्रूथ टेबल को समझने की कोशिश करते हैं। अगर जब भी, भी दोनों बिट सेम हो जाएंगे तो हमारा जो आउटपुट मिलेगा वो जीरो मिलेगा, और जब भी, भी डिफरेंट होंगे तो जो आउटपुट मिलेगा वो वन मिलेगा। ना अब हम लोग देखते हैं एक्सक्लूसिव नॉर गेट। ये थोड़ा सा उसका एकदम अपोजिट होता है, जो उसमें मिलता है उसका अपोजिट। जैसे इसका आप सर्किटल सिंबल देख पाते होंगे, इसमें एक नॉट गेट आ जाता है ना, बुलियन एक्सप्रेशन ये है ए एक्सॉर बी और नॉट लग गया है ना। ट्रूथ टेबल जब भी दोनों सेम होंगे तो वन मिलेगा और दोनों डिफरेंट होंगे तो जीरो मिलेगा। अब हम लोग देखते हैं last boolean laws. A B B A के बराबर होता है, मतलब जो ए बी देगा वही बी ए देगा। A plus B B plus A के बराबर होता है, मतलब जो ए प्लस बी देगा वही बी प्लस ए देगा। ना A plus A B A के बराबर होता है, A into A plus B भी ए के ही बराबर होता है। ना A into B plus C को हम लोग A B plus B C भी लिख सकते हैं। ए प्लस बी सी को हम लोग ए प्लस बी इंटू में ए प्लस सी भी लिख सकते हैं। ना ए प्लस बी का बार हम लोग A bar dot B bar से लिख सकते हैं, ये डी मॉर्गन्स थ्योरम होता है। ना ए डॉट बी का बार हम लोग A bar plus B bar लिख सकते हैं, ये भी डी मॉर्गन्स थ्योरम होता है। ना ए इंटू में B C is equal to A B into में सी लिख सकते हैं। ना ए प्लस ब्रैकेट में बी प्लस सी को हम लोग ब्रैकेट में A plus B plus C लिख सकते हैं। ना A plus A bar B को हम लोग ए प्लस बी भी लिख सकते हैं। ना ए ब्रैकेट में ए बार प्लस बी को हम लोग ए बी लिख सकते हैं। तो इसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन हम लोग आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।